अशुद्धि शोधनम। हमें सदैव शुद्ध बोलने, शुद्ध लिखने का प्रयत्न करना चाहिए। इसके लिए आवश्यक है कि हम संबंधित भाषा की अशुद्धि को पहचानें। सामान्यतः Sanskrit में छात्र वचन, लिंग, पुरुष, लकार या विभक्ति के प्रयोग में अशुद्धि करते हैं। अतः संबंधित नियम को ध्यान में रखकर एक कुशल प्रयोगकर्ता की तरह अपनी भाषा को शुद्ध करने का प्रयास करें। यथा वचन संबंधी ही अशुद्धि। कर्ता का वचन और क्रिया का वचन समान होना चाहिए। बालकौ गच्छति। यहाँ कर्ता द्विवचन क्रिया एक वचन में है, अतः बालकः गच्छति शुद्ध होगा। लिंग संबंधी ही अशुद्धि। बालकाः फलाः खादन्ति। यह अशुद्ध है क्योंकि फल शब्द नपुंसक लिंग होता है, अतः यहाँ बालकाः फलानि खादन्ति शुद्ध होगा। पुरुष संबंधी ही अशुद्धि। त्वं विद्यालयं गच्छति। कर्ता मध्यम पुरुष और क्रिया प्रथम पुरुषः, अतः वाक्य अशुद्ध होगा। शुद्ध रूप होगा त्वं विद्यालयं गच्छसि। विभक्ति संबंधी ही अशुद्धि। बालकः मित्रस्य सह विद्यालयं गच्छति। यहाँ मित्रस्य शब्द अशुद्ध है। सह के साथ तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है, अतः शुद्ध रूप होगा बालकः मित्रेण सह विद्यालयं गच्छति। लकार संबंधी अशुद्धि। यह अहं विद्यालयं न गमिष्यामि। यह अशुद्ध है। हयः बीता हुआ कल। इसके साथ लंग लकार का प्रयोग होना चाहिए, अतः शुद्ध रूप होगा यह अहं विद्यालयं न अगच्छम।